हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस नए वीडियो में। इस वीडियो में यार मैं आपको यहाँ पे अभी जो चल रहा है बिग बैश लीग 2022 और 23 इसका चौंतीसवां मुकाबला खेला जाने वाला है यहाँ पे सिडनी सिक्सर और सिडनी थंडर्स के बीच में। इस match में इन दोनों टीम में से कौन सी टीम विन करेगा इसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूँ। ये match आपको दोस्तों इंडियन टाइम के हिसाब से आठ जनवरी को सुबह के दस बजे शुरू होता हुआ दिखेगा। अब दोस्तों दिन भर में तीन तीन चार चार match खेला जा रहा है। इन सारे match का वीडियो बनाना संभव नहीं है, कुछ चुने हुए match का वीडियो ही बना पाते हैं। लेकिन दोस्तों हमारे टेलीग्राम पर दिन भर में जितने भी मैचेस खेले जाते हैं सभी match को कवर किया जाता है। टेलीग्राम पर हम toss, session, match winner, Dream Eleven fantasy team और भी दुनिया भर का prediction आपको हमारे टेलीग्राम पर ही मिलेगा। आप हमारे टेलीग्राम पर जुड़े नहीं हो तो खुद का ही लॉस करवा रहे हो। यहाँ पे दोस्तों बिग बैश लीग के आधा ही मैचेस खेले गए हैं और आधा बाकी है। उसके साथ ही बांग्लादेश प्रीमियर लीग भी चालू हो गया है, आगे आईपीएल भी आने वाला है। हमारे टेलीग्राम पर बहुत सारे बंदे हैं जो बहुत सारा प्रॉफिट निकाल रहे हैं। आप अभी तक लॉस में हो या फिर कहीं पे लॉस करवा रहे हो, हमारे टेलीग्राम पर ज्वाइन हो जाओ। आगे आपका प्रॉफिट का जिम्मेदारी हमारे ऊपर है। दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में जाके हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन करना है। बाकी दोस्तों हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर करना और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आपको हमारे चैनल के तरफ से क्रिकेट match रिलेटेड सारे अपडेट्स मिलेगा। और दोस्तों आपके लाइक और सब्सक्राइब से हमें मोटिवेशन मिलता है, आपको ही प्रॉफिट हो ऐसा ऐसा अपडेट निकालने के लिए। अब चलिए दोस्तों ये जो दोनों टीम इस match में भिड़ने वाले हैं, इस बिग बैश लीग के सीजन में इनका प्रदर्शन कैसा रहा है इसके बारे में देख लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों सिडनी सिक्सर ने इस वाले सीजन में टोटल नौ match खेल चुके हैं। इन नौ match में से शानदार पारी खेलते हुए पांच match में बढ़त हासिल कर चुके हैं और इनको तीन match में हार का सामना करना पड़ा है। बाकी इसमें से एक match इनका नो रिजल्ट वाला भी है। इनका जो match का पॉइंट टेबल की पोजीशन है ये एक नंबर में आते हैं। यहाँ पे एक बार सिडनी थंडर की बात करें तो इन्होंने भी इस वाले सीजन में आठ match खेल चुके हैं। इन आठ match में से इन्होंने भी शानदार पारी खेलते हुए पांच match में बढ़त हासिल कर चुके हैं और यार इनको भी तीन match में हार का सामना करना पड़ा है। इनका जो match का पॉइंट टेबल की पोजीशन है ये तीन नंबर में आते हैं। इन्होंने जो पांच match में जीत हासिल किए हैं उन पांच match में से इन्होंने लास्ट के खेले हुए बैक टू बैक चार match में ही जीत हासिल किए हैं। अब यार आपको एक बार यहाँ पे ये match जहाँ पे खेला जाने वाला है वहाँ के पिच की रिपोर्ट के बारे में आपको बता देता हूँ। दोस्तों ये match Sydney sub ground stadium में खेला जाने वाला है। दोस्तों इस स्टेडियम के नाम से ही पता चल जाता है सिडनी थंडर्स की ये होम ग्राउंड है। आप यार यहाँ पे देखोगे तो बिग बैश लीग के टोटल चौंतीस match यहाँ पे खेले जा चुके हैं। इन चौंतीस match में से अठारह match यहाँ पे डिफेंड हुआ है, बाकी सोलह match यहाँ पे चेस भी हुआ है। इस मैदान की जो पहले इनिंग्स का जो एवरेज स्कोर है एक सौ पचास है और सेकंड इनिंग्स का जो एवरेज स्कोर है एक सौ अट्ठाईस है। इन दोनों ही इनिंग्स के एवरेज स्कोर में जो गैप है वो बाईस रन का गैप है। बाईस रन दोस्तों यहाँ पे कोई छोटा मोटा गैप नहीं है। हाँ दोस्तों मान के चले यहाँ पे दस या पंद्रह रन की गैप हो तो उसको नजर अंदाजा कर सकते हैं, लेकिन बाईस रन यहाँ पे बड़ा स्कोर होता है। यानी कि दोस्तों ये मैदान पहले इनिंग्स वालों को थोड़ा ज्यादा फेवर करता है। यहाँ पे लास्ट का जो दो हज़ार इक्कीस और बाईस का बिग बैश का सीजन खेला गया था उसमें से यहाँ पे चार match खेले गए थे। उन चार match में से यहाँ पे पहले बैटिंग करने वाली टीम तीन match में बढ़त हासिल किए हैं, बाकी सेकंड बैटिंग करने वाली टीम एक match में बढ़त हासिल किए हैं। अब चलिए दोस्तों इस पिच की बिहेवियर को देख लेते हैं, ये किसके लिए बहुत ज्यादा सुइटेबल है। दोस्तों ये मैदान बल्लेबाजों के लिए बहुत सुइटेबल है। बल्लेबाजों को ये पिच फेवर तो करता है, लेकिन दोस्तों पहले इनिंग के बल्लेबाजों को ही फेवर करता है। यहाँ पे चेस होना इतना आसान भी नहीं है। इस मैदान में 20 ओवर तक का जो एवरेज स्कोर आपको 155 देखने को मिलेगा। मतलब कि दोस्तों ये पिच बहुत हाई स्कोरिंग वाला पिच नहीं है। अब दोस्तों मैं आपको इस पूरे match में इसके सेशन में कितना कितना रन बनने वाला है इसके बारे में आपको बता देता हूँ। ये सेशन आप जरा ध्यान में रखिएगा, क्योंकि दोस्तों ये सारे सेशन आगे चल के match में आपको बहुत सारा प्रॉफिट दिलाने में बहुत कारगर साबित होगा। दोस्तों यहाँ पे पहले सेशन जो छह ओवर पावर प्ले का रहता है उसमें आपको 40 रन देखने को मिलेगा। 10 ओवर तक आपको पैंसठ से 70 की स्कोर देखने को मिलेगा। 15 ओवर तक आपको 105 से 110 की स्कोर देखने को मिलेगा। बाकी लास्ट के 20 ओवर तक लगभग 155 से 160 की स्कोर आपको देखने को मिलेगा। इस पिच की एक सेफ स्कोर भी बताता हूँ, इसको भी ध्यान में रखिएगा। वो सेफ स्कोर है दोस्तों 170। यहाँ पे पहले इनिंग्स में जो भी टीम खेलते हुए 170 की स्कोर बना लेगा, मान के चलिए वो match उस टीम की पकड़ में आ जाएगा। दोस्तों इस मैदान की एक इंटरेस्टिंग चीज ये देखने को मिला है, लास्ट पांच साल के अंदर यहाँ पे जो पहले बैटिंग करने वाली टीम 170 की स्कोर बनाया है, उस 170 की स्कोर पांच साल के अंदर यहाँ पे एक बार भी चेस नहीं हो पाया। अब यार बाउंड्री की डायमेंशन को देख लेते हैं, ये बड़ा बाउंड्री है या छोटा बाउंड्री है। दोस्तों ये बाउंड्री छोटा बाउंड्री है। यहाँ का जो सामने का बाउंड्री जिसको स्ट्रेट बाउंड्री बोलते हैं वो छिहत्तर मीटर का है। बाउंड्री का जो ऑफ साइड है वो बहत्तर मीटर का है और छिहत्तर मीटर यहाँ का डीप मिड विकेट है। दोस्तों आपको फिर से एक बार बोलता हूँ, हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। आपको हमारे टेलीग्राम के ओर से सब कुछ बिल्कुल फ्री में ही मिलेगा, वो भी आपको लाइफ टाइम के लिए फ्री मिलने वाला है। और यार हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब भी करके रखिए, आगे आईपीएल आने वाला है, आप और हम मिलके खेलेंगे और धूम मचाएंगे और बहुत प्रॉफिट कमाएंगे। अब यार चलिए ये जो दोनों टीम इस match में आमना सामना होने वाले हैं, इनके Playing11 में से कौन से कौन से खिलाड़ी खेलने वाले हैं इनके बारे में जान लेते हैं। यहाँ पे सबसे पहले सिडनी थंडर्स की Playing11 को देख लेते हैं। इनके Playing11 में से आपको दिखने वाले हैं Matthew Gilkes, Alex Hales, Rilee Rossouw, Oliver Davies, Alex Ross, Ben Duckett, Ben Cutting, Joel Davies, Nathan McAndrew, Chris Green, Ben Duckett और आखिरी में उस्मान कादिर खेलते हुए आपको नजर में आएंगे। और यार उसी तरह सिडनी सिक्सर की Playing11 को देखोगे तो इनके Playing11 में आपको दिखने वाले हैं Josh Philippe, James Vince, Daniel Hughes, Moises Henriques, Jordan Silk, Dane Kirsten, Hayden Kerr, Sean Abbott, Chris Jordan और आखिरी में निजरुल्ला हक नवीद खेलते हुए आपको नजर में आएंगे। अब यार बात कर लेते हैं इन दोनों टीम की हेड टू हेड के बारे में। दोस्तों हेड टू हेड की रिपोर्ट ऐसा है कि इन दोनों टीम के बीच में टोटल 21 मैचेस खेले गए हैं। इन 21 match में से सिडनी सिक्सर ने 14 match में जीत हासिल किए हैं और सिडनी थंडर्स ने 7 match में जीत हासिल किए हैं। इन दोनों के बीच में जो लास्ट के 5 match खेले गए थे उन 5 match में से सिडनी सिक्सर ने 2 match में बढ़त हासिल किए हैं, बाकी सिडनी थंडर्स ने 3 match में बढ़त हासिल किए हैं। इन सारे रिपोर्ट के हिसाब से सिडनी थंडर्स के ऊपर सिडनी सिक्सर भारी पड़ते हुए दिख रहा है। लेकिन दोस्तों लास्ट के सीजन में जो इन दोनों के बीच में 2 बार आमना सामना हुआ था उन दोनों के दोनों match को सिडनी सिक्सर ने ही विन कर लिए थे। आखिरकार इसमें से ये पता चलता है सिडनी सिक्सर सिडनी थंडर्स के ऊपर भारी पड़ता हुआ इस match में दिखने वाला है। दोस्तों हर match की तरह इस match में भी मैं आपको तीन चार prediction देने वाला हूँ, ध्यान से सुनिएगा। आपको यहाँ पे पहले इनिंग्स में थंडर्स की टीम ओपनिंग फेल होते हुए दिखेगा। दूसरे prediction में दोस्तों शेन एबट और बेन डोकेट चार से ज्यादा विकेट लेते हुए दिखेंगे। तीसरे prediction में दोस्तों डेनियल हॉक्स और एलेक्स हेल्स इन दोनों प्लेयर्स में से एक प्लेयर्स पच्चीस से ज्यादा स्कोर बनाते हुए आपको दिखेंगे। अब दोस्तों बारी है इन दोनों टीम में से कौन सी टीम इस match को विन करेगा, इसके बारे में बता देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों सारे स्टेट्स को एक एक करके चेक करने के बाद सिडनी सिक्सर इस match को विन करने वाला है। हमने तो हमारा विनर टीम दे चुके हैं, आपका क्या राय है हमारे कमेंट बॉक्स में आपका कीमती राय जरूर देना। बाकी दोस्तों आज का वीडियो यहीं पर अंत करते हैं, फिर मिलते हैं एक शानदार और बेहतरीन वीडियो में। तब तक दोस्तों जय हिंद।